स्वागत है दोस्तों आप सबका आज की इस धमाकेदार video में। इस video में हम बात करने वाले हैं SG vs BOS की क्रिकेट मैच के Dream11 Fantasy Team Prediction के बारे में। सो, इस सीरीज का ये नौवां मैच है और कौन से 11 प्लेयर आपको लेने हैं जिससे कि आप बेस्ट विनिंग टीम बना पाए। सो, कितने ऑलराउंडर आपको लेने हैं, कितने बल्लेबाज लेने हैं, कितने गेंदबाज लेने हैं, कैसे कैप्टन बनाना है, कैसे वाइस कैप्टन बनाना है, सब कुछ आपको डिटेल में पता चलेगा इस video में। सो, video को बिना स्किप के पूरा एंड तक देखिएगा। Ghazi Amanullah Khan regional one day tournament 2023 चल रहा है, नौवां मैच है ये और स्पिन घर रीजन का मुकाबला बूस्ट रीजन से होने जा रहा है। Amanullah Khan international cricket stadium Amanullah में ये मैच खेला जाएगा। अब यहाँ पे मैच की जानकारी की बात अपन कर लेते हैं। सो स्पिन घर रीजन वर्सेज बूस्ट रीजन, नौवां मैच 6 नवंबर को 10 बजे आज शुरू होने जा रहा है। Amanullah Khan international cricket stadium Amanullah में ये खेला जाएगा। पूर्व अवलोकन अगर अपन इस मैच का देखें तो स्पिनगर रीजन ने इस श्रृंखला में 3 मैच खेले और वे फिलहाल अंक तालिका में दूसरे स्थान पर हैं, जबकि बूस्ट रीजन ने भी श्रृंखला में 3 मैच खेले और वे वर्तमान में अंक तालिका में तीसरे स्थान पर हैं। अंक तालिका आपके सामने है, आप डिटेल में अंक तालिका को देख सकते हो। अब बात करते हैं पिच रिपोर्ट की, तो Amanullah Khan international cricket stadium Amanullah में ट्रैक काफ़ी संतुलित है, जिसमें बल्लेबाज और गेंदबाज दोनों को ही मदद मिल सकती है। पिछले 8 मैचों में इस मैदान पर पहली पारी का औसत स्कोर 175 रन है। टॉस जीतने वाली टीम को पहले गेंदबाजी करनी चाहिए क्योंकि इस मैदान पर खेले गए अधिकांश मैच पीछा करने वाली टीम ने जीते हैं। मैदान तेज गेंदबाज और स्पिन गेंदबाज दोनों के लिए समान रूप से अनुकूल है। इन दोनों टीमों के बीच में खेले गए सीधे मुकाबलों की बात करते हैं तो इन दो टीमों के बीच खेले गए 7 मैचों में स्पिनगर रीजन ने 3 और बूस्ट रीजन ने 4 मैच जीते हैं। स्पिनगर रीजन के ऑलराउंडर ने अपनी टीम के लिए सबसे अधिक फैंटेसी अंक अर्जित किए, जबकि बल्लेबाजों ने बूस्ट रीजन के लिए सबसे अधिक फैंटेसी अंक प्राप्त किए। अब बात करते हैं 3 बल्लेबाज विकेट कीपर की। सो पहला है द्वरिश रसूली, 5 मैचों में 42 रन बना चुके हैं। दूसरा है जुबैद अकबरी, 4 मैचों में 103 रन बना चुके हैं और एक अर्धशतक भी इन्होंने लगाया। तीसरा है बहीर शाह, 5 मैचों में 124 रन बना चुके हैं और एक अर्धशतक भी इन्होंने लगाया है। सो ये 3 बल्लेबाज विकेट कीपर है जिन्हें ऑफकोर्स आप अपनी DREAM TEAM में शामिल कर सकते हो और इनकी परफॉर्म करने की चांसेस जो है ज़्यादा है। बात करते हैं हाँ, 3 गेंदबाजों की। सो पहला गेंदबाज यहाँ पे मोहम्मद इब्राहिम, 3 मैचों में 1 रन बनाया, 7 विकेट ये निकाल चुके हैं जो कि ऑफकोर्स लाजवाब है। दूसरा है आफ्ताब आलम, 4 मैचों में 4 रन बनाए और 1 विकेट इन्होंने निकाला है। तीसरा है अब्दुल बाकी, 5 मैचों में कोई भी रन नहीं बनाया और 10 विकेट ये निकाल चुके हैं। लास्ट मैच में 4 विकेट निकाले इन्होंने।
अब बात करते हैं तीन ऑलराउंडर खिलाड़ियों की। सो देखिए, पहला है मोहम्मद ताहिर, तीन मैच खेले इन्होंने, चौंतीस रन बनाए, कोई भी विकेट इन्होंने नहीं लिया। दूसरा है समीउल्लाह सिनवरी, तीन मैच खेले इन्होंने, एक सौ छप्पन रन बनाए और तीन विकेट ये निकाल चुके हैं। दो बार अर्धशतक भी इन्होंने लगा दिया है। तीसरा है यामिन अहमद जाई, पांच मैच खेले इन्होंने, चार विकेट ये निकाल चुके हैं। सो, ये ओवरऑल तीन बल्लेबाज, तीन गेंदबाज और तीन ऑलराउंडर खिलाड़ी मैंने आपको बताए जिन्हें कि आप अपनी DREAM TEAM में शामिल कर सकते हो। अब बात करते हैं यहाँ पे सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ियों की। सो, जैसा कि आप देख रहे हो यहाँ पे बहुत सारे प्लेयर अवेलेबल है। इनमें से आप चाहे तो बहीर शाह के तरफ देख सकते हो। इसके अलावा नसीबुल्लाह शेरदेली, ये भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस दिखा चुके हैं। जुबैद अकबरी ने भी बढ़िया परफॉर्मेंस दिखाई है। इसके अलावा सैयद सिरजाद हो गया, यामिद अहमद जाई हो गया, इन सभी की परफॉर्मेंस वाकई बढ़िया देखने को मिली है। अब बात करते हैं कप्तान और उपकप्तान के सुझाव की। सो देखिए, कप्तान के तौर पे आई थिंक आपको जाना चाहिए जुनैद अकबरी के साथ में, क्योंकि इनकी लेटेस्ट मैच की जो परफॉर्मेंस है वो बेहतरीन है और जुबैद अकबरी ओवरऑल हाँ अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं, तो आगे भी अच्छी बल्लेबाजी कंटिन्यू रहने के चांसेस ज़्यादा है। इसके अलावा अगर आप किसी गेंदबाज को सेलेक्ट करना चाहते हो उपकप्तान के तौर पे तो मोहम्मद इब्राहिम की तरफ आप देख सकते हो। अब बात करते हैं दोनों टीमों के स्क्वाड के बारे में। सो देख सकते हो स्पिन घर रीजन का स्क्वाड आपके सामने अवेलेबल है और बूस्ट रीजन का स्क्वाड भी आपके सामने अवेलेबल है। वीडियो पॉज करके इजीली आप इन्हें स्टडी कर सकते हो। अब मैं आपको बताता हूँ पूरी फैंटेसी टीम। सो, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो, विकेट कीपर के तौर पे आपको नोमान शाह को लेना है, बल्लेबाज के तौर पे दरवेश रसूली, जुबैद अकबरी और कुदरतुल्ला को ले लेना है। ऑलराउंडर के तौर पे मोहम्मद ताहिर और दिल लगा को ले लेना है। गेंदबाज के तौर पे मोहम्मद इब्राहिम, आफ्ताब आलम, अहमद जिया, केस अहमद, नंगेयालिया खरोटे को ले लेना है। कप्तान के तौर पे दिल अगा को ले लेना है। उपकप्तान के तौर पे दरवेश रसूली को ले लेना है। सो ये ओवरऑल डिटेल एनालिसिस था इस पर्टिकुलर मैच का। आगे आने वाले समय में हर एक छोटे बड़े फैंटेसी मैच का अपडेट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। सो मेक श्योर कि आप कोई भी वीडियो स्किप ना करें। इस वीडियो को भी लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें। Thanks for watching friend.